क्या आपकी बेश और दुनिया की खबरों से रहे चाते हैं बेखबर तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे एच्टी नीज चैनल को और बेड़ आइकॉन को दबाना मत पुलिएगा सुनिये जितना जेन्यू में हुआ है ना जो जेन्यू में हुआ है वो इनसानों ने नहीं किया बलके प्लैनेट मार्स और वीनस से लोग स्पेस्शिप में लैंड किये डिली पोलिस आफिस में वो स्पेस्शिप लैंड किया और वहां से पूरे हेलियन्स हमुशी से चले गए जेन्यू में और जेन्यू में जाकर उन्होंने मारकर वापी स्पेस्शिप में बैटकर प्लैनेट मार्स और वीनस को चले गए बस यही है दूसरा कोई ने किये कून कर सकता है हाँ ने नहीं हिंदू अब अब दिखिए पहले तो अनस्ट डिसिशन यह होना चाहिए था यूनिवस्टी में कैसा गुसे वो ट्रेसपासिंग का फिंस है उनके पर आई पीसी का ट्रेसपासिंग का सेक्शन लगना उनके हाथ में रॉड्स है बक्ची को यूनियन के ब्रेजि़ 25 मर्डर का केस लगना सर पोड़ दिये प्रापर्टी डैमेज करे युनिस्टी की योगी सरकार जो है साड़े चौदा लाख उसूल करने के लिए जो अदमी मर गए उनको नोटिस देती जो 90 यर्स के उनको नोटिस देती यहाँ जेनियू में जो लॉस अफ डैमेज हुआ और जो बच्चों को मारा गया और कैसे वो लोग अंदर गुस कराए वो ट्रेस्ट पासर्स कौन सा बीजेपी का इंपी उसमें इन्वाल्व है यह रुकना चाहिए था ना और आखरी बात यहे के जेनियू के वाइस चांसलर को अगर थोड़ी शरम बाकी है तो उनों इस्टफादे के चले जाना उनमें अगर कोई शरम और हया बाकी है तो छोड़ के चले जाना क्योंके वो वाइस चांसलर नहीं बलकि उस्टूडन्स के पेरेंट होते इंदुस्तान के कोने कोने से गरीब बच्चे पढ़ते आके महाँ पर और एक पेरेंट का काम होता के बच्चों को रोकना बचाना महाँ बच्चे मार खाने के लिए नहीं आते वो बच्ची जो अपने सर पे मार खाई और जो गर्ल्स हॉस्टिल के आडियो मैं भी सुनाओं कि बच्चियां पुकार रही हैं तकलीफ से देर गंटे तक दिल्ली पॉलिस नहीं जाती और यहीं वोई दिल्ली पॉलिस है कि जब लॉयर्स उनको पीट रहे थे तो एतजाज करते हैं और जामे मिलिया में घुसकर मिनाजुद्दीन की आँख को फोड़ दिये आँख जाए होगे मिनाजुद्दीन की लेबररी में जाकर जामे मिलिया में बच्चियों के हास्टिल में घुसकर बच्चियों को पीटा गया यह इनका परता हो है यह शायद नया भारत है अच्छान वरी, at 2 p.m. from Eidga, Miralam there will be insha'Allah a peaceful protest valley will be started from 2 p.m. which will proceed to Shastri Puram and at 5 p.m. this protest valley will end at the same time there is a facility has been created for people to if they want to do their Jumma Namaz at Eidga, Miralam which will be held at quarter past 1 thirdly it has also been decided that on 25th of January in front of historical Charminar there will be a protest meeting and also a Mushaira wherein we will try to get renowned poets to attend that historic meeting and at sharp 12 a.m. insha'Allah the national flag will be hoisted the third decision that was taken was on 30th of January which is the day on which Mahatma Gandhi was assassinated on that day from it was decided that from Mahatma Gandhi line flower mill right up to Papu Gaad there will be a human chain a silent protest each and every Indian will be holding their hands and this is the three decisions and this is the three decisions that have been taken I would request the people of Hyderabad I would earnestly request the people of Telangana and wherever all our voices are reaching we request you to please participate in all these programs make it a grand success and it has to be peaceful insha'Allah it will be peaceful because this is not a program of one party or one organization this is being done to save the soul of our country to save the constitution of our India if these protests are being done to not only pay homage to our founding fathers whether they be Gandhi, Ambedkar, Rajendra, Pasad but to also ensure that their legacy is not destroyed so we would request people at large women in particular youth in particular to please join this protest and to make it a success thank you